नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल Bhartiya knowledge पर। आज हम बात करेंगे Sapne Mein Dulhan dekhna Kaisa hota hai। सपने में अगर हम दुल्हन देखते हैं तो शुभ होता है या अशुभ होता है। तो चलिए बात कर लेते हैं Sapne Mein Dulhan dekhne की। तो ये वैसे तो शुभ सपना माना जाता है, लेकिन ये कुछ अवस्थाओं में अशुभ भी सपना माना जाता है। तो चलिए बात कर लेते हैं किन अवस्थाओं में ये सपना शुभ माना जाता है, किन अवस्थाओं में ये सपना अशुभ माना जाता है। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। अब बात कर लेते हैं सपने में यदि आप दुल्हन को देखते हैं, वह खुश है और आपके घर में जो है प्रसन्न चित्त से अपना कदम बढ़ा रही है, तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपको बढ़िया खुशखबरी मिल सकती है। हो सकता है आपको धन की प्राप्ति हो जाए, आपके रुके हुए काम बन जाए, हो सकता है आपको गड़ा हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है। इसके अलावा जो कोर्ट कचहरी का चक्कर है, पुराने विवाद हैं, पुराने दोस्ती का जो दुश्मनी में कन्वर्ट हुआ है आपके संबंध, वो फिर से मधुर हो सकते हैं और आपके जो लड़ाई झगड़े हैं वो समाप्त हो सकते हैं। क्योंकि हमारे शास्त्रों में दुल्हन को लक्ष्मी का रूप माना जाता है और लक्ष्मी आपके घर में आ रही हैं तो इसका मतलब है सारे के सारे काम अच्छे से पूर्ण होंगे और आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। अब बात कर लेते हैं सपने में हम देखते हैं कि हमारे घर में दुल्हन है और दुल्हन रो रही है, तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपको गरीबी का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप एक व्यापारी हैं तो हो सकता है आपको बिजनेस में बड़ी नुकसान की संभावना बन जाए। हो सकता है कि आपको जैसे बड़े नुकसान का सामना करना पड़े, हो सकता है आपको मानहानि का भी सामना करना पड़े। अब बात कर लेते हैं अगर आप एक स्त्री हैं तो हो सकता है आपके घर में जो है कलह कलेश आए और जिसकी वजह से आपके घर में बंटवारा करने की स्थिति भी आ सकती है और आपके घर में लड़ाई झगड़े बढ़ सकते हैं। लक्ष्मी का रोना यानी कि जो दुल्हन है हमारे शास्त्रों में उसको लक्ष्मी का दर्जा दिया गया है और लक्ष्मी का रोने का मतलब होता है कि आपके घर में जो है लक्ष्मी खुश नहीं है और खुश नहीं है तो आपके घर में दिक्कतों का सामना करना के लिए आप तैयार हो जाइए। अब बात कर लेते हैं सपने में हम दुल्हन को अपने घर से विदाई देते हुए देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। ऐसा होता है अक्सर कुछ जैसे उम्र दराज व्यक्ति होते हैं, वह देखते हैं कि अपनी स्त्री, अपनी बेटी या अपनी जो भांजी या अपने संबंधी किसी को दुल्हन के रूप में वह अपने घर से विदा कर रहे हैं, तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके घर में जो लक्ष्मी माता है वो जाने वाली है। अन्नपूर्णा का जो है आपके घर से गमन होने वाला है और जिसकी वजह से आपके घर में जो है लक्ष्मी की कमी हो सकती है। आपको धन संबंधी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर व्यापार करते हैं तो व्यापार में हानि हो सकती है। अगर आप एक नौकरी पेशा व्यक्ति हैं तो हो सकता है नौकरी में आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़े, एक आध महीने की आपकी सैलरी भी कट सकती है।
अब बात कर लेते हैं, हम सपने में देखते हैं कि आपके घर में दुल्हन आ रही है और जो दुल्हन है वो बड़े प्रसन्नचित्त है या खिलखिला के हंस रही है और आपकी जो है सेवा कर रही है, तो इसका क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, अगर यह सपना अगर आप देखते हैं तो यह सपना बहुत ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपको जो है धन धान्य की जो है बड़ी प्राप्ति होगी। हो सकता है आपको कोई ऐसा समाचार मिल जाए जिससे आपकी पूरी ज़िंदगी ही बदल जाए और आपकी ज़िंदगी जो सुखमय हो जाए। अब बात कर लेते हैं कि सपने में खुद को दुल्हन के रूप में देखना। कुछ युवतियाँ, कुछ जो है औरतें खुद को दुल्हन के रूप में देखती हैं तो यह सपना उनके लिए शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है अगर आप अविवाहित हैं तो आने वाले समय में आपको जीवन साथी का जो है जोड़ा मिल सकता है, आपकी शादी जल्द हो सकती है। अगर आप एक पुरुष हैं तो आपके जीवन में किसी नए जीवन साथी का आगमन हो सकता है, आपकी जो शादी हो सकती है या आपकी अच्छी खासी गर्लफ्रेंड भी बन सकती है। अब बात कर लेते हैं सपने में हम दुल्हन को एक विक्षिप्त अवस्था में देखते हैं, जैसे दुल्हन बुरी तरह से बीमार है या बुरी तरह से जो दुल्हन है विक्षिप्त अवस्था में है, जैसे उसके कपड़े बिखरे हुए पड़े हैं, बाल बिखरे हुए पड़े हैं और जो है दुल्हन बीमार सी लग रही है। तो इसका मतलब है कि आपके घर में कुछ ऐसे कार्य हो रहे हैं जो आपके सामने या आपके घर में नहीं होने चाहिए। ये इससे जो है आपके घर की जो अन्नपूर्णा देवी है वो रुष्ट हो रही हैं और रुष्ट होने के कारण हो सकता है वह आपके घर से चली जाए। वह ये संकेत देती हैं कि आप अपने घर की स्थिति को संभाल लीजिए, अन्यथा आने वाले समय में आपके घर में कुछ ऐसा घटित हो सकता है जिससे आपको कई दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अब बात कर लेते हैं सपने में आप देखते हैं कि आपके घर में किसी की शादी होकर आई है और आपके घर में दुल्हन आई है और दुल्हन बहुत ही खूबसूरत है और प्रसन्न चित्त दिखाई दे रही है, तो यह सपना बहुत ही शुभ संकेत वाला होता है। इसका मतलब होता है कि आपके घर में लक्ष्मी जी का आगमन होने वाला है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.